ठीक है क्या नहीं आपका? अपना अरुप खोश अचा कहां से बात कर रहे हैं? हम कलकर से बात कर रहा हूँ अचा तो क्या था यह हुआ आप? पताइए आप जो बोलबना यह कोई माना कमाना थे यह मतलब मतलब बोदल के दीकलास पर चिपकाना पड़ेगा लिखे यह मैंने शुरू किया था मेरा एक पस्तुनर मोनकावना थी मतलब हम पक्ते कर गए पहले हम जब काट किया थे अपोदी रहा है था आपलो ना तो बोला है हम तो कोशिटो करना जाहिए तोड़ा ना बात में नहीं चौना जाहिए उसके बाद हम करते है दो हफते के अंदर मेरा वोनकावना फुड़ा है तो हम बहुत चाही कर रहा है यह तो बहुत लोग फोन कर रहे होते हैं और सब का अच्छा तो आप गूलब सामकरी कब से देखना शुरू किया आप लोगों को क्या कहन देखने में पर लगवात है अब अच्छा पर अपकि तो बात बोला है अगार अपिष्वास पोई किया जाए तो किस अच्छा कोई क्या घाए शुपास आप जैसे जैसे हम बता रहे हैं वैसे वैसे विश्वास के साथ करेंगे तो impossible काम भी possible हो जाएगा आपका ओम शरी परमात मने नवा देखा किस प्रकार से यदि किसी और के कारे सिद्ध हो सकते हैं तो आपके भी हो सकते हैं आवशक्ता हैं मात्र, सच्चे विश्वास की और जिस प्रकार से कोई भी चीज़ बताई जाए या तो कोई मंत्र बताया जाए अथवा कोई उपाय बताया जाए उसी प्रकार से उसको करिये और उसके बाद आपका भी इसी प्रकार से बहुत ही जल्दी और अच्छे ढक से कार्य सिद्ध हो जाएगा सबसे पहले मैं आपको यह कहना चाहता हूँ कि जिन भी व्यक्तियों की जिस भी साधक अथवा सादिका की कोई भी इच्छा पूरी हो जाती है या कोई कार्य सिद्ध हो जाता है तो वैं हमें वाटसप पर मैसेज या इमेल अवश्य करें और यदि फोन कर सकते हैं तो फोन करके भी हमें अवश्य बताएं तक हम सब तक आपकी बात को आगे ले जा सकें और आज मैं आपको एक ऐसा चमतकारी मंत्र दे रहा हूँ जिसको यदि आपने सिध कर लिया तो आप सोच भी नहीं सकते कि आप अपने प्यार को कितने जल्दी हासिल कर सकते हैं और यह मंत्र मात्र 108 बार जाब करने से सिध हो जाता है और बहुत ही सटी काम करता है यह सबसे पहले इस मंत्र को जाब करने से पहले जो साबधानिया है मैं आपको वो बताना चाहता हूँ कि आपको क्या साबधानिया रखनी है यदि आप मास, मदीरा, अंडा ये सब खाते हैं तो इस मंत्र का प्रयोग आपके लिए कता भी नहीं है आप इसे नहीं कर सकते ये आपके लिए वर्चित है इसको केवल वही कर सकता है जो सात्विक हो ब्रह्मचरिय का पालत करे यदि आप मीट, अंडा, मास, इत्यादी कुछ खाते हैं और चाहते हैं कि आप इसका उपाय कर सके इस मंत्र को आजमाना चाहते हैं तो कम से कम तीन महीने पहले आपको ये सब छोड़ना पड़ेगा और तीन महीने के बाद आप इसको कर सकते हैं और यदि आप मास, अंडा, मीट, इत्यादी नहीं खाते आप शाका हरी हैं पूर्ण तर तब आप इसको कर सकते हैं और ये बहुत सटी काम करता है दूसरी बात मैं आपको बताना चाहता हूँ कि ब्लैक मैजिक सिर्फ नाम का ब्लैक मैजिक होता है लेकिन उसके जरिये करे जाने वाले कार्य अधिकतर अच्छाई के लिए होते हैं और यह बात आप भी जानते हैं इस मत्र को जाब करने से पहले कुछ सावधानिया जो आप अवश्य जाने कि एक तो आपको पूर्णत है साथविक रहना है और ब्रहमचरिया का पालन करते वक्त इस मत्र का आप जाब करें इस मत्र को कैसे जाब करें सुभ़ उठे, सुभ़ 6 बजे, कम से कम आपको 6 बजे उठना है 6 बजे से आप 10 बजे के बीच में सुभ़ इस मंतर का जाब करें और मंतर जाब करते वक्त आप किसी भी रंके, किसी भी तरह के वस्तर पहन सकते हैं तुझ वह वस्त्र धुले हुए होने चाहिए और साफ सुत्रे होने चाहिए पूरख दिशा की तरफ आसन लगाकर बैठ जाएं किसी भी धुले हुए वस्त्र को पहन के और अपने जिस साथी को आप पाना चाहते हैं चाहे वो कोई भी हो लड़का हो या लड़की हो उसकी फोटो अपने हाथ में पकड़ ले दोनों हाथ में उसकी फोटो पकड़ते हुए और आखे बंद करके इस मंत्र का 108 बार जाप करें यदि आप 108 बार जाप नहीं कर सकते आपको मंत्र याद नहीं होता तो आप आखे खोल के उसकी फोटो में देखते हुए उसकी आखों में देखते हुए यह मंत्र जाप करें और देखें किस प्रकार से आपका जो साथी आपसे नाराज होकर चला गया या लड़ाई होकी या कुछ भी समस्या आपके बीच में आई है वह दूर हो जाएगी और वह जल्दी से जल्दी आपसे मिलने को आतुर होगा तो चलिए मैं आपको बताता हूँ इस चमतकारी मंत्र के बारे में और इसको किस प्रकार करना है जब आप इस मंत्र को जाब करें तो अपने पास एक पानी का ग्लास अवश्या रखें ताकि जब 108 की संख्या पूरी हो जाए उसके बाद आप वह पानी पी लीजिए और यह मंत्र आपको बोलना है मन में नहीं बोलना चाहे तो आप धीमी आवाज में भी बोल सकते हैं लेकिन आपको बोलना ही पड़ेगा और यह मंत्र इस प्रकार से आपको जाब करना है ओम भेर्वी कालिकाए नमा मंत्र एक बार फिर से सुन लीजिए ओम भेर्वी कालिकाए नमा इस मंत्र का आपको 108 बार जाप करना है और 108 बार जाप होने के पश्चार आप अपनी इच्छा उस भैरिवी को उस काली को आप बताईए कि हे माम मैं चाहती हूँ की या मैं चाहता हूँ और अपनी इच्छा बोर दीजिये और उसके बाद वहाँ पर एक बार प्रणाम करते हुए माथा टेकते हुए उस जगह को जहां पर आपने ये मंत्र जाप किया और उसके बाद आप वहाँ से चले जाए और उसके बाद आपको कुछ भी करने की जुरूत नहीं है और इसके कम से कम एक हफ़ते से दस दिन तक आपको कुछ भी नौन वेज इत्या दिन नहीं घाना और मात्र दो से तीन दिन के अंदर ही आपको खुशकबरी मिलनी शुरू हो जाएगी यदि वह इंसान जिवित होगा तो संसार में चाहे कहीं पर भी हो उसके दिल में आपकी याद आने लगेगी और वह इस कदर पागल हो जाएगा कि आपसे संपर्ख के बिना रह नहीं पाएगा और बहुत जल्द वह आपसे मिलेगा क्योंकि ये कटू सत्य है ये मंत्र अतीतिव्र काम करता है आप इसको करके देखिए रिजल्ट्स आपके सामने होंगे और दुरलब सामगरी के ग्रूप में आप शामिल होना चाहते हैं तो हमें वाटसप करिए और यदि आपका कोई कारे सित हो जाता है जैसे लोगों के हो रहे हैं तो आप हमें वाटसप करके जरूर बताए ताकि हम आपकी आवाज को सभी तक ले जाए दुरलब सामगरी की वीडियोज को ऐसे ही देखते रहे और सब्सक्राइब करना ना भूलेगा हमारी चैनल को ओम नवाशिवा